यदि कोई आपका प्रेम ठुकरा दे, यदि कोई आपका प्रेम समझ ही न पाए, तो क्या होगा? कुछ उदास हो जाएंगे, कुछ छल करके प्रेम पाना चाहेंगे, तो कुछ बल पूर्वक प्रेम पर अधिकार करना चाहेंगे किन्तु यह अवश्चक नहीं कि जिस से आप प्रेम करते हो, उसे भी आपसे प्रेम, क्योंकि प्रेम कोई वस्तू नहीं, न राज्य है न धन्क, जिससे तो एक दिन में सफलता नहीं मोजनागत बाग्यक के दवार उनके लिए नहीं प्रयास करते हैं तो प्रयास करते रहें सफलता एक में एक दिन आपके पास आएगी एक दूसरी की सहायता करोगे साथ निभावगे तो कितनी भी बड़ी समस्या क्यों हो ना उसका हल बड़ी सरलता से आपने काल पाओ राधेर भाग्यवान समझिए खुद को कि आप इस संसार में किसी की सहायता करने योग्या है किसी के स्वार्थी होने से स्वयम का दृष्टी को उड़ी बस यह दृष्टी रखिए स्वयम के परमार्थ पर मन प्रसंद्न होकर बोले राधेर न करना छोड़ दो तो किसी काम के नहीं रहोगे इसलिए बिना किसी विराम के कर्म करते रहो और जो कुछ भी आपके पास है उसे बाटना सीखो मन प्रसंद्न होकर बोलेगा राधे राधे यदि मौन रहना शस्त्र है तो उसका सही समय पर उपयोग करना भी आवश्यक है यदि आकारण मौन रहोगे तो बुरे तत्व उससे सहमती समझ लेते फिर धीरे धीरे वो आपका सुभाव बन जाता है आपका अभ्यास हो जाता और पिर आपका व्यक्तित्व एक साधारण से पाशान के बाती बन जाता है अपनी वानी का आवश्यक्ता पढ़ने पर सदुपयोग कीजिए वानी को वश में रखना है और कब मौन नहीं रहना इससे भी अधिक महतोपूर्ण है यह समझना कि उसे कब तोड़ना है राधे राधे जन्म लेते ही व्यक्ति को जीवन जीने के लिए संगर्ष करना पड़ता कभी अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए संगर्ष करता है तो कि संगर्ष करते समय कष्ट बहुत होता है यह प्रीम वो रंग है जो जीवन में रज भर देता है यह प्रीम वो सोच जो पल भर में मुक्वे मुस्कान ना देती है प्रीम वो पुश्प है जो मन की बग्या को खिला देती है प्रीम वो सोच जो एक ही शंड में संसार में आ ये प्रीम वो जो तप्ते मरुस्थल में आपको जुवित रखें, ये प्रीम वो जो आपकी आत्मा को तृप्त कर दें, ये प्रीम वो जो आपके मुख पर उसकान लाद, जैसे अभी इस समय राधा मेरे मुख पर लें, अद्भुत है ये प्रीम, तो आईये इसी प्रीम के स साथ कहीं कि राधे दीना कोई ऐसा विश नहीं है जो समय आने पर हम्रित ना बन जाए और इसी प्रकार कोई व्यक्ति अयोग्य नहीं होता है उसे अयोग्य बनाती है उसकी सूच इसलिए स्वयम को जानो जान जाओगे कि आप क्या हो अपने अंतर्मन को जगाएं आप देखेंगे कि जिस संसार की नीव ही बनी है आशा से उस संसार में निराशा हताशा और हार जैसा कोई भाव अस्तित्व ही नहीं रखता कि दाधेर करोध उनी पर आता है जिने हम जीवन में कभी कोना नहीं जाते जिन से हम अथा हप प्रेम करते हैं जिनके लिए हम यह आशा रखते हैं कि उनका जीवन आगे जाके सदेव सुख में रहे उजवल हो इसलिए हर वो व्यक्ति आपके जीवन में जो आप पर क्रोध करें करें अवश्यक नहीं कि वो कश्रोई होगा वह सकता है वह आपका शुन तक हो जो आपके लिएकस नर्म का कारण क्या है आक को नके घुश्य का मर्म développement किसी व्यक्ति के आपके पास आने के तीन मुख्य कारण होते हैं भाव अभाव और प्रभाव यदि कोई आपके पास प्रेम भाव से आने तो उसे प्रेम दे सम्मान दे यदि कोई आपके पास आभाव में आने तो उसकी आवशक्ता समझें और जितना हो सके स्वयम से उसकी सहाय तक है और यदि कोई आपके पास प्रभाव के कारणा है तो भी उसे समुचित सम्मान दें स्वयम को भाग्यशाली समझें कि कोई आपके प्रभाव के इवल मनुष्य ही है जिसने धन की मुद्रा का अविश्कार किया धन कमाना सीख और आश्चर्य की बात भी ये है कि मनुष्य ही है जो कभी अपना पेट नहीं भर पार क्यों इसका कारण है लोग तो कर्म किये जा तू फल के चिंता ना कर तुझे वो मान अवश्य मिलेगा जिसका तू पात्र है बस विश्वास कर जाधे रहे जो ना शास्त्रों की परिभाशा में मिलेगा ना शास्त्रों के बल ना पाताल की कहराईयों में ना आकाश के तारों जीवन तभी तक है जब तक कर्म करोगे तो संगर्ष करते रहें कष्ट को भूल जाई और मेरे साथ प्रेम से कहिए राधे रहे